हमें आठ बटा अठारह में से पाँच बटा अठारह को घटाकर उत्तर को सरल रूप में लिखना है। भिन्नों यानी कि फ्रैक्शंस को घटाना इन्हें जोड़ने के ही समान है। अगर हर यानी कि डिनोमिनेटर समान हो तो घटाने पर भी हर दिए गए भिन्नों यानी कि फ्रैक्शंस के हर के समान रहता है। इसलिए इस उत्तर में हर 18 रहेगा और अंश यानी कि न्यूमरेटर दोनों अंशों को घटाकर प्राप्त होगा। आठ घटा पांच हुए तीन, तो इस प्रकार उत्तर है तीन बटा अठारह। लेकिन इसे और सरल किया जा सकता है क्योंकि तीन और अठारह दोनों ही तीन से विभाज्य यानी कि डिविजिबल हैं, इसलिए हम दोनों को तीन से विभाजित यानी कि डिवाइड कर लेते हैं। तो तीन और अठारह को तीन से विभाजित करने पर अठारह भाग तीन हुए छह और तीन भाग तीन हुए एक। तो सरल करने पर उत्तर है एक बटा छह। और इसे चित्र द्वारा समझने के लिए हम किसी चित्र को 18 हिस्सों में बांट लेते हैं। हम यहाँ पर छह रेखाएं खींच लेते हैं और अब इसे तीन स्तंभों यानी कि कॉलम्स में बांट लेते हैं। तो इस तरह हमने इसे 18 हिस्सों में बांट लिया है और अब इसमें आठ बटा अठारह को प्रदर्शित कर लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। ये आठ बटा अठारह है और अब हमें इसमें से पांच बटा अठारह को घटाना है, इसलिए हम यहाँ एक, दो, तीन, चार, पांच हिस्सों को घटा देते हैं। तो हमारे पास क्या बचा? जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं, हमारे पास तीन बटा अठारह बचा है। अब अगर हम तीन बटा अठारह के तीन हिस्सों को मिलाकर एक हिस्सा बना दें तो हमारे पास कितने बड़े हिस्से होंगे? तो ये एक बड़ा है और बाकी के हिस्से कहाँ हैं? ये एक और बड़ा हिस्सा है। ये हुआ तीसरा, चौथा, पांचवा और ये भी एक बड़ा हिस्सा है। इस तरह अगर आपके पास 18 हिस्से हों और आप प्रत्येक तीन हिस्सों को मिलाकर एक हिस्सा बना दें तो आपके पास कुल छह बड़े हिस्से होंगे। आप यहां पर देख सकते हैं कि नीला हिस्सा एक बटा छह को प्रदर्शित करता है, इसलिए तीन बटा अठारह एक बटा छह के ही समान है।